हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल इन्फो ग्यान दोस्तो अब आप अपने किसी भी करज का समय बढ़ा सकते हैं RBI ने दी है रीस्ट्रक्चरिंग की सुविधा ये दो साल तक होगी वैलिड रीस्ट्रक्चरिंग को लेकर अभी पूरी गाइडलाइन सामने आना बाकी है जो की बहुत जल्द आने वाली है पहले रीस्ट्रक्चरिंग कोर्पोरिट लोन में ही बैंक करते थे लेकिन अब कोरोना काल को ध्यान में रखते हुए इसे अब रीटेल में भी किया जाएगा रिजर्व बैंक ओफ इंडिया ने एक नया सर्कुलर निकाला है इसके मताबिक आपने किसी भी तरह का कर्ज लिया हो आप इसका रीस्ट्रक्चरिंग करा सकते हैं बैंक आपका ये काम करेंगे इसके तहट आप अपने कर्ज की समय सीमा ब्यासदर और अन्य मामलों पर बैंक से बात कर सकते हैं आईए देखते हैं ये आपके लिए कितना सही है रीस्ट्रक्चरिंग का मतलब क्या है रीस्ट्रक्चरिंग का मतलब पुनर गठन है यानि आपने कोई कर्ज लिया है इसकी समय सीमा 3 साल है ब्यास 8 परतिशत है आपने पिछले कुछ महीनों में EMI नहीं भरी है तो आपको रीस्ट्रक्चरिंग की सुधा मिलेगी हालां कि ये बैंक के उपर है कि वे किस तरह आपको छूट देगा या नहीं देगा एक्जाम्पल के लिए 20 लाग का कर्ज लिया है तो मुझे क्या करना चाहिए अभी कॉरोना के वज़े से आर्थिक गतिवीद्या ठप है सब की कमाई या सैलरी पर असर हुआ है अगर आप भी इसमें से हैं तो आपकी सैलरी पर असर हुआ है या बिजनस में से कमाई नहीं हो रही तो आप इसे चुन सकते हैं आप अपने बैंक के पास जाईए और बैंक से कहिए कि आपको लोन रिस्ट्रक्चरिंग करना है आपको ये वहे पूरी जानकारी बता देगा रिस्ट्रक्चरिंग में क्या क्या हो सकता है रिस्ट्रक्चरिंग उस ग्राक के लोन की होगी जिसने पिछले कुछ समय में किस्तों का भुकता नहीं किया है जो ग्राक रेगुलर EMI दे रही है वे इस विदा का लाब नहीं उठा पाएंगे रिस्ट्रक्चरिंग के तहट मान लीजिए आपकी EMI 10,000 रुपए परती महिना है आपने चार महिने से ये EMI नहीं भरी है और आपका लोन का समय 5 साल बाकी है तो बैंक आपको ये चार महिने की EMI उसी 5 साल में बांट देंगा यहीं नहीं आप चाते हैं कि आपकी EMI की राशी कम हो जाए तो आप बैंक से अपने कर्ज भरने की समय सीमा बढ़वा सकते हैं इससे आपको ये फाइदा होगा कि आपकी EMI मासिक कम हो जाएगी क्या मूल धन और ब्याज में भी छुट मिलेगी नहीं ऐसा नहीं होता किसी भी रिस्ट्रक्चरिंग के तहट आप बस समय सीमा जादा ले सकते हैं ये इसलिए कि आप पर भारी भरकम EMI का बोज कम हो जाए और आप लंबे समय तक किष्ट भरें किस किस तरह के लोन रिस्ट्रक्चरिंग हो सकते हैं अभी तक बैंकों में कोर्पुरेट लोन ही रिस्ट्रक्चरिंग होते थे अब RBI के नए नियम के मताबिक आप कार लोन, होम लोन, परसनल लोन या किसी भी तरह के करज की रिस्ट्रक्चरिंग करा सकते हैं लेकिन आप ये तभी कराईए जब आपको कोई आर्थिक दिक्कत हो रिस्ट्रक्चरिंग कराने से क्या घाटा भी होता है रिस्ट्रक्चरिंग बिल्कुल घाटे का सोधा है ये सिर्फ तभी कराना चाहिए जब आपकी आर्थिक दिक्तें कहीं ज़्यादा बढ़ गई हो खाटा इस तरह से है कि आप जितना ज़्यादा करज की समय सिमा बढ़ाएंगे उतना ज़्यादा आपको ब्याज देना होगा बहले ही आपकी मासी की EMI कम हो लेकिन लंबी अबदी में वह एक बहुत बड़ी राशी हो जाती है जो आप ब्याज के रूप में बैंको देते हैं ये रिस्ट्रुक्चरिंग कब तिक रहेगी आरबिय के मताबिक दिसंबर तक इसका समय दिया गया है बैंकों को दिसंबर तक लोन रिस्ट्रुक्चरिंग करने को कहा गया है हाला कि RBA ने ये भी कहा है कि दिसंबर की अंतिम तारिक तक इंतजार करने या रिस्ट्रुक्चरिंग करने की बजाए बैंकों को इसे जल्दी से जल्दी करना चाहिए दो साल तक ये चलेगी क्या रिस्ट्रुक्चरिंग मेरा अधिकार है नहीं ऐसा नहीं है, रिस्ट्रुक्चरिंग बैंक की मर्जी है रिस्ट्रुक्चरिंग की सुविधा आपको तभी मिलेगी जब आपका रिकॉर्ड सही होगा आपका लोन एंपिय नहीं होगा, आप डिफाल्ट नहीं होगे RBA ने कहा है कि उसने वन टाइम विंडो शुरू की है आप बैंक से रिपेमेंट का नया टरम पूछ सकते हैं आपको अतरिक्त क्रेडिट की सुविधा भी मिल जाएगी इसके लिए आपको 1 मार्च 2020 तक किसी भी लोन में डिफाल्ट नहीं होना चाहिए ये मोराटोरियम से कितना अलग है ये एक तरह से मोराटोरियम जैसी ही सुविधा है लेकिन मोराटोरियम में आपको 3 महिने की 2 बार सुविधा दी गई थी यानि आपको 6 महिने की पूरी EMI 6 महिने में ही देनी थी आप चाहें तो 2 महिने की 7 में दे सकते हैं लेकिन रिस्ट्रिक्चरिंग में ऐसा नहीं है। यहां आप अपनी समय सीमा को बढ़ा से रही हैं। यह लंबे समय तक बढ़ सकती है। आपकी EMI पूरे साल के लिए एक समान बन जाएगी। रिस्ट्रिक्चरिंग से यह फाइदा है कि आपका लोन NPA नहीं होगा। आपकी Credibility सही रहेगी। बैंक आपसे वसूली भी नहीं करेगा।